कर्मशाला अनुदेशक भर्ती पर सवालों को नकारा। Hey friends, welcome back to my YouTube channel. तो यहाँ पर दोस्तों यूके ट्रिपल एससी की एक और भर्ती पर जो है यहाँ पर सवाल खड़े हो गए हैं। नियुक्ति पत्र पर पूरी जानकारी सार्वजनिक की जाएगी। और यहाँ पर देखिए आप, उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने 17 अप्रैल को जारी कर्मशाला अनुदेशक के रिजल्ट पर बेरोजगारों के सवालों को साफ तौर पर नकार दिया है। बेरोजगार महासंघ के अध्यक्ष बॉबी पवार ने कर्मशाला अनुदेशक रिजल्ट पर सवाल उठाते हुए कहा कि आंसर की में कुछ ऐसे सवाल हैं जिनके दो दो उत्तर को मान्य किया गया है, इससे मेरिट पर व्यापक असर पड़ा है। उन्होंने चयनितों के नाम और पते भी सार्वजनिक नहीं करने पर सवाल उठाया था। इस पर आयोग के अध्यक्ष जीएस मर्तोलिया ने कहा कि पूर्व में जारी आंसर की पर प्राप्त दावे आपत्तियों पर सुनवाई और एक्सपर्ट राय के बाद ही फाइनल आंसर की और मेरिट लिस्ट जारी की गई है। उन्होंने अन्य किसी भी गड़बड़ी से साफ इनकार किया है। मर्तोलिया ने कहा है कि अभी नियुक्ति प्रक्रिया चल ही रही है, इसलिए नियुक्ति की जब अंतिम संस्तुति की जाएगी तो चयनित अभ्यर्थियों का नाम पता सार्वजनिक किया जाएगा। तो यहाँ पर जो कर्मशाला अनुदेशक भर्ती थी दोस्तों, उसका रिजल्ट अभी सत्रह तारीख को आया था और यहाँ पर ये सवाल खड़े किए गए थे कि कई क्वेश्चन ऐसे हैं जिनके दो दो आंसर हैं, तो ऐसा जो है क्यों हुआ है, इस चीज़ का खुलासा होना चाहिए था। परंतु यहाँ पर आयोग ने साफ-साफ कहा है कि उसमें कोई भी गड़बड़ी नहीं हुई है। परंतु यहाँ पर आए दिन हर एक भर्ती में दोस्तों आप देख रहे होंगे कि कोई ना कोई कमी जो है ऐसी आ रही है सामने, जिसको चलते बेरोजगारों के मन में हर बार एक संदेह उत्पन्न होता है कि क्या इस भर्ती में भी जो है कोई धांधली हुई है। परंतु यहाँ पर जो है आयोग ने इस चीज़ को नकार दिया है। आप लोग क्या कहेंगे इस बारे में कमेंट जरूर कीजिएगा। इसी तरीके की पल पल की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिए। जय हिंद।